क्या निकाय चुनाव ने अखिलेश और जयंत की राहें जुदा कर दी हैं? अगर नहीं तो आज सहारनपुर की इस रोड शो में अखिलेश के साथ जयंत नहीं थे और चंद्रशेखर रावण थे। क्या राहें जुदा हुई हैं या फिर कोई नाराजगी है? हम आज इस बात को समझेंगे। ये भी जानिए कि मुख्यमंत्री yogi adityanath ने आज prayagraj में अतीक के गढ़ में चुनावी जब रैली की तो क्या कहा, और साथ साथ bajrang dal को बैन करने के congress के घोषणा पत्र के बाद bajrang dal से निकले keshav prasad maurya ने congress को लेकर क्या कहा है। ये तमाम बातें aaj ka UP में। नमस्कार, मैं हूं कुमार अभिषेक, आप देख रहे हैं UP Tak. हम हाजिर अपना न्यूज शो aaj ka UP लेकर। तो आज एक ऐसी राजनीतिक घटना हुई है जिसने लोगों को सोचने पर यह विवश किया है कि क्या akhilesh yadav और jayant chaudhary के बीच सब कुछ ठीक ठाक नहीं है, या फिर ये सब कुछ जो ठीक ठाक नहीं है ये महज तात्कालिक है और सिर्फ और सिर्फ निकाय चुनाव से जुड़ा है। आज दरअसल akhilesh yadav सहारनपुर में थे और सहारनपुर में akhilesh yadav ने एक रोड शो किया। रोड शो के साथ साथ उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया। रोड शो में jayant chaudhary नहीं थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी jayant chaudhary नहीं थे, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में akhilesh yadav के साथ चंद्रशेखर रावण जरूर मौजूद थे। अब कहने वाले ये कह सकते हैं कि सहारनपुर में शायद जाटों की संख्या कम है, सहारनपुर में शायद अखिलेश jayant chaudhary के वोटर कम हैं, इसलिए वो नहीं गए। लेकिन आज jayant chaudhary का उस जगह पर नहीं जाना जहां akhilesh yadav और चंद्रशेखर रावण पहुंचे हों, एक साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हों, ये कई सवाल खड़े करता है। और हम इसलिए ऐसा कह रहे हैं कि akhilesh yadav के जाने के पहले आज jayant chaudhary की तरफ से, आरएलडी की तरफ से एक प्रेस रिलीज जारी की गई और उस प्रेस रिलीज में ये साफ साफ बताया गया कि jayant chaudhary आज इस कार्यक्रम में शिरकत नहीं करेंगे। अब ये भी उसमें लिखा है कि चूंकि कई जगहों पर आमने सामने हैं आरएलडी और समाजवादी पार्टी के लोग, खास करके नगर पालिका और नगर पंचायत के चुनाव में, तो उनके लोग स्वागत तो करेंगे akhilesh yadav का, लेकिन jayant chaudhary उसमें शामिल नहीं होंगे। तो कहीं ना कहीं एक गांठ, एक दरार, एक बात जरूर निकली है कि फिलहाल निकाय चुनाव को लेकर jayant chaudhary और akhilesh yadav में सब कुछ ठीक ठाक नहीं है। और यही वो वजह है कि एकजुटता दिखाने का एक जो मौका इस निकाय चुनाव के माध्यम से था, जब प्रदेश को तीनों नेता एक साथ या तो रोड शो में दिखाई देते या कम से कम प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिखाई देते, आज नहीं दिखा। अलबत्ता jayant chaudhary की तस्वीरें ज़रूर लगी हुई थी। तो कहीं ना कहीं एक पैचअप की भी कोशिश दिखाई दी कि इसका मैसेज खराब नहीं जाए, लेकिन अंदरूनी सूत्रों की माने तो jayant chaudhary की नाराज़गी है। और jayant chaudhary की नाराज़गी इसलिए है क्योंकि इस बार के निकाय चुनाव में समाजवादी पार्टी ने मेयर का एक भी टिकट या मेयर के लिए एक भी जगह, नगर निगम के लिए एक भी जगह ऐसी नहीं जहां पर समाजवादी पार्टी और आरएलडी में कोई समझौता हो सकता। आरएलडी ने इस चुनाव में मेयर की सीट लड़ने से ही मना कर दिया और उसका असर ये हुआ कि कई जगहों पर आमने सामने आरएलडी और समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता हो गए। तो 2024 के पहले एक जो परफेक्ट गठबंधन जिसे लोग देख सकते थे या कहा जा सकता था कि देखिए निकाय चुनाव में हमारा कितना परफेक्ट गठबंधन है, वो न सिर्फ नहीं दिखाई दिया बल्कि दोनों के बीच में दूरियां और दरारें दिखाई दी। तो क्या ये सिर्फ चुनाव, निकाय चुनाव तक सीमित रह जाएगा या इस दरारों का असर 2024 तक जाएगा? इस पर हमारी नज़र बनी रहेगी। लेकिन एक बात ज़रूर है कि दोनों के साथ नहीं आने से मैसेज अच्छा नहीं गया है। आप इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को देख लीजिए और प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखने से अंदाज़ा लग जाएगा कि अगर यहाँ पर jayant chaudhary होते तो इसका मैसेज कैसे जाता, क्योंकि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में अखिलेश और चंद्रशेखर रावण दोनों ने अपनी अपनी बातें कही हैं। एक तरफ बिखरा बिखरा विपक्ष, यानी कि जयंत, अखिलेश और चंद्रशेखर का एक साथ ना आना। दूसरी तरफ दूसरी बड़ी घटना, आज yogi adityanath ने, मुख्यमंत्री ने prayagraj के उसी कसारी मसारी इलाके के पास जहां पर atiq ahmed को दफनाया गया है, उसी इलाके से सटे एक इलाके में अपनी चुनावी सभा की। मुख्यमंत्री yogi adityanath ने इस चुनावी सभा में जमकर समाजवादी पार्टी के खिलाफ बोला और साथ साथ ये भी कहा कि अन्याय का अंत होता है। इस सभा को सिर्फ yogi adityanath की चुनावी सभा के तौर पर नहीं देखा जा सकता। दरअसल इतने बड़े घटनाक्रम के बाद मुख्यमंत्री yogi adityanath prayagraj के अतीक के गढ़ में जब भाषण देने पहुंचे थे तो उसका मकसद बिल्कुल साफ था, उस इलाके के लोगों को इतना कॉन्फिडेंस देना कि सरकार ने सिर्फ माफिया को खत्म नहीं किया है, माफियागिरी को खत्म नहीं किया है, बल्कि उसके गढ़ में मौजूद होकर सरकार ये दिखा रही है और ये बता रही है कि अब उसका अंत हो चुका है। और क्या क्या कहा है मुख्यमंत्री yogi adityanath ने, आप सुन लीजिए।
जहां पर अन्याय और अत्याचार से पीड़ित मानवता आकर के न्यायालय की शरण में आकर के न्याय प्राप्त करने के विलासा से आता है। कुछ लोगों ने उस prayagraj की धरती को अन्याय और अत्याचार का शिकार बना दिया था।
पापाचार का शिकार बना दिया था। लेकिन यह प्रकृति न किसी पर अत्याचार करती है और न किसी के अत्याचार को स्वीकार ही करती है। सबका हिसाब बराबर करके रख देती है।
तो एक तरफ uttar pradesh में निकाय चुनाव का जोर है, दूसरी तरफ कर्नाटक के चुनाव के पहले ही एक बड़ा बवाल खड़ा हो गया और congress पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में bajrang dal को बैन करने की बात कह दी। लेकिन bajrang dal को बैन करने का जो वादा उन्होंने घोषणा पत्र में किया है, उससे बीजेपी पूरी तरीके से बौखलाई हुई और बीजेपी के वो बड़े नेता जो इस वक्त uttar pradesh में शीर्ष नेताओं में शुमार हैं, उन्होंने आज पूरी भड़ास congress पार्टी पर निकाल दी। तो आपको पहले बता दें, डिप्टी सीएम keshav prasad maurya, इनकी शुरुआत, इनकी राजनीतिक यात्रा bajrang dal से शुरू होती है। विश्व हिंदू परिषद के यूथ विंग bajrang dal में इन्होंने लंबा काम किया है। और यही नहीं, विनय कटियार जो कि कई बार सांसद रहे, वो bajrang dal के अध्यक्ष तक रहे हुए हैं और congress ने उसी bajrang dal को बैन करने की बात कह दी। आज keshav prasad maurya ने congress को खूब खरी खोटी सुनाई है। हमारे साथ बातचीत में क्या कहा है केशव मौर्य ने, ये भी सुनिए।
आज श्री हनुमान जी महाराज के नाम से जो bajrang dal रूपी विश्व हिंदू परिषद का युवा संगठन है, उस पर प्रतिबंध की घोषणा कर्नाटक चुनाव में शुद्ध रूप से हिंदू समाज को अपमानित करने के लिए, मुस्लिम तुष्टिकरण की घटिया राजनीति करने के लिए किया गया है। और इसका जवाब कर्नाटक के विधानसभा चुनाव में तो लोग देंगे ही congress को, लेकिन हिंदुस्तान का जो भी चुनाव होगा, हर उस चुनाव में congress को इसका जवाब देना पड़ेगा। और congress मुक्त भारत बनाने के लिए शुरुआत congress ने स्वयं कर दी है।
तो आपने सियासत को सुना और देखा, और आपको बता दें कि चुनाव प्रचार निकाय चुनाव को लेकर आज खत्म हो गया। कल मतदान की कल से तैयारी होगी और परसों निकाय चुनाव के लिए मतदान होंगे। तो हमारी अपील है कि आप भी मतदान करने जरूर जाएं। तो ये था आज का यूपी। हम फिर हाजिर होंगे, तब तक आप देखते रहिए UP Tak.